नीमच में चेंबर आफ कॉमर्स के तले प्रेशित लिस्ट अनुसार 18 प्लस के उम्रवाले व्यक्तियों का वैक्सिनेशन लगाने के लिए कैंप का आयो जुन दिनांक 9 जुन 2021 समय 10 से 5 बजी तक स्थान सुरेंड का धरमिशाला नीमच पर चेंबर आफ कॉमर्स के तत्वाध किया जाएगा एस्सियेशन के प्रमो के इवं जिमेदार सदस्थी समय पर उपस्तित होकर वैक्सिनेशन कैंप को सफल बनाने में सहयोग प्रदान करें टीकगरंट के लिए शिवर में पंजियन हेतु अपने साथ में आधार काट जरूर है यह प्रमो के पर बाद बहुत समय बाद बाज्यार की रोंक लोटी है और हम वियापारी भी चाहते हैं कि हमारा परिवार भी सेफ रहे हमारे प्र shops के लिए अच्छे से चले लिए मैंनी प्रावारी मंत्री मोदे से सांसाट जी विधायग जी से निवेधिन किया था कि वियापारियों के लिए 18 प्लस वेक्षिन का आप हमें आयोजन करने दे सलाट भूक करने में बहुत परिशानी होती है उन्होंने हमारे आग्राय को माना और चेमबर आप कामर्स के बेनर के ले कल परणकार धरमशाला में हम केम्प आयोजीत कर रहे हैं इसमें जो भी वियापारियों 18 प्लस वाले उनको हम वेक्सिनेशन लगाएंगे इससे क्या होगा कि हमारे वेक्सिनेशन लगने के बाद हमारे कस्टुमर भी सुरक्षित रहेंगे और हम भी सुरक्षित रहेंगे और जो कोरोना फेल रहा है उसको रोकने में भी बहुत कारगर साबीत होंगे हम व्यापरियों से अफिल करना चाहते हैं कि प्रशासन की गाइडलाइन का पूर्णता पालन करते हुए कल वहां पर केंप में उपस्तित हों और प्रशासन ने हमा पूर्च जोखिम वाले ग्रूप में सारे व्यापारी विक्रेता और इस प्रकार के लोगों को भी शामिल किया गया है तो चेम्बर आप कामर्स के जो व्यापारी वर्ग हैं उनका अपना संगठन है और उनका अपना जो लेस्टिंग है उनके रिजिस्टेशन उन लोगों कर रखा है तो उस ग्रूप को भी हमने कल टीका करन लगाने के लिए रखा है तो चूंकि संख्या में ज्यादा है करीब 200-300 लोग है तो उनको सब का एक जगे टीका करन हो जाए इसके उद्देश से उसको हमने सुष्णकार समाज धर्णशाला में उनका टीका करन किया जान जोखिम वाले लोगों में उम्र का कोई सिमा नहीं होती है जो मिनिममम उम्र उसकी जो परमिसीवल है वो अठारा साल है अठारा साल से उपर के सभी लोगों को टीका करन में वह किया जाएगा नीमज से दिपक खताब्य की यह रेपोर्ट